तो स्वागत है आपका Brahmastra Study में। तो आज का हमारा जो टॉपिक है वो है centre to install CCTV cameras in offices of CBI, ED, NIA and other other agencies. तो बेसिकली अभी supreme court का एक जजमेंट आया है, ठीक, जिसमें सेंटर को इंस्टॉल करने हैं CCTV कैमरास। तो कुछ इंपॉर्टेंट ऑफिसेज हैं उनमें, तो इसी को हम देखते हैं भाई क्या जजमेंट है प्रॉपर और क्या मामला है ये पूरा। तो देखिए कंटेक्स्ट यही है कि supreme court का जजमेंट आया है कि भाई सेंटर को क्या करना है, CCTV कैमराज इंस्टॉल करने हैं और प्रॉपर रिकॉर्ड रिकॉर्डिंग इक्विपमेंट इंस्टॉल करना है जितनी भी इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज हैं उनमें, ठीक है। वो चाहे फिर cbi हो, ईडी हो, nia हो, या जितनी भी जो इन, जो प्रॉपर इंटरोगेशन करती हैं, ठीक है, जैसे ईडी हो गई, nia हो गई, एनसीआरबी हो गई, तो जितनी भी जो इंटरोगेशन वाली एजेंसीज हैं उनमें आपको CCTV कैमराज इंस्टॉल करने पड़ेंगे। तो ये बेंच थी जिसको हेड किया था आर एफ नरीमन ने, ठीक है, आर एफ आर एफ नरीमन जी जो जज, दोनों ने हेड किया, ठीक है। तो उन्होंने इसमें यही बोला कि भाई CCTV कैमरा प्रॉपर इंस्टॉल करने पड़ेंगे सारे पुलिस स्टेशंस में भी, और पुलिस स्टेशन में हर एक एंट्री और एग्जिट पॉइंट पे, मेन गेट पे, लॉकअप में, कॉरिडोर में, लॉबी में, रिसेप्शन में और बाकी जो भी एरियाज़ हैं वहाँ पर ये CCTV कैमरे इंस्टॉल करने पड़ेंगे। तो बेसिकली ये आया इसी वजह से क्योंकि बहुत सारे केसेस देखने को मिले जहाँ ह्यूमन राइट वॉयलेशन देखने को मिला और बहुत सारे ऐसे ट्रांसपेरेंसी कम देखने को मिली, अकाउंटेबिलिटी फिक्स करने के लिए। तो प्रॉपर एक वर्किंग फिक्स करने के लिए देखा जाए तो एक अकाउंटेबिलिटी फिक्स करने के लिए कहीं ना कहीं CCTVs बहुत इंपॉर्टेंट हो गए, ठीक है, कि कहीं ह्यूमन राइट वॉयलेशन ना हो और बहुत सारे आस्पेक्ट को ध्यान में रख के supreme court का ये जजमेंट आया, ठीक। तो देखिए हिस्ट्री की मतलब ये पहली बार नहीं आया, 2018 में भी इसको इसके रिगार्डिंग एपेक्स कोर्ट ने बोला था कि भाई CCTV कैमराज इंस्टॉल करने हैं पुलिस स्टेशंस में, ठीक है। तब उन्होंने ये बोला कि भाई पुलिस स्टेशन में इंस्टॉल करने हैं, उन्होंने एक जजमेंट दे दिया 2018 में, ठीक। तो उन्होंने दे दिया कि भाई पुलिस के C C C C T V cameras install करने हैं किस लिए, ह्यूमन राइट अब्यूजेस को रोकने के लिए, ठीक। तो ये 2018 में भी जजमेंट आ चुका है, तो ये प्रॉपर हिस्ट्री है इसकी। तो जो अभी का जजमेंट आया ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, इसको और जानते हैं कि देखिए इसमें क्या होगा कि CCTV कैमराज इंस्टॉल करने हैं, ठीक है, जिसमें बाकायदा नाइट विजन हो, ऑडियो हो, ठीक, वीडियो पूरी फुटेज होनी चाहिए, और ये बिल्कुल मैंडेटरी है सेंटर के लिए भी, स्टेट के लिए भी, यूटीज़ के लिए भी, ठीक है। तो सेंटर, स्टेट, यूटी इसमें तीनों को इंस्टॉल करना पड़ेगा, ठीक। और प्लस उसमें क्या भाई रिकॉर्डिंग भी होनी चाहिए एटलीस्ट एक साल की। तो ऐसे CCTV इंस्टॉल करने हैं जिसमें नाइट विजन भी हो, मतलब कोई बहानेबाजी नहीं चलनी है, नाइट विजन भी होना चाहिए, ऑडियो प्रॉपर होना चाहिए, ठीक है, और एक साल की रिकॉर्डिंग भी उसमें होनी चाहिए, और एक बड़े पोस्टर्स भी लगाने हैं हिंदी, इंग्लिश और वर्नाकुलर लैंग्वेज में कि भाई कि आप अंडर सर्वेलांस हो CCTV के, ठीक है। ऐसा लिखा रहता है ना कि एक पोस्टर में कि you are under camera, तो ऐसा पोस्टर्स भी लगाने हैं। तो तीन लैंग्वेज में होने चाहिए, वो हिंदी में भी होनी चाहिए, इंग्लिश में भी होनी चाहिए, वर्नाकुलर में होनी चाहिए, ठीक। तो ये हमारी जजमेंट है। तो और भाई और supreme court ने ये डायरेक्ट किया कि भाई CCTV कैमरास तो लगानी है, तो देखिए कौन कौन से ऑफिस हैं हम ये देख लेते हैं। देखिए cbi में का cbi हो गया, nia हो गया, ईडी हो गया, एनसीबी हो गया, नारकोटिक्स क्राइम ब्यूरो, ठीक है, और डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू इंटेलिजेंस हो गया, और S F S F I हो गया, सीरियस फ्रॉड इन्वेस्टिगेशन ऑफिस। तो जितने भी बेसिकली ऐसे ऑफिसर्स हैं जो अपने ऑफिस में इंटरोगेशन करते हैं, उन उन एजेंसीज़ को प्रॉपर कंसिडर किया गया है कि भाई उनके ऑफिस में भी कैमराज लगे होने चाहिए प्रॉपर अकाउंटेबिलिटी के लिए और एक सही ट्रांसपेरेंसी के लिए, ठीक। तो दो हज़ार भाई 2017 में भी supreme court ने बोला था, ठीक है, कि एक आप सेंट्रल ओवरसाइट कमेटी बनाओ, तो सी ओ एस सी ओ सी बनाने की बात की गई थी, सेंटर में सी ओ सी और स्टेट के लिए एस एल ओ सी और डिस्ट्रिक्ट के लिए उसी तरह डी एल ओ सी। तो बेसिकली तीनों टायर में देखने को मिला, ठीक है, कि सेंटर में भी एक बॉडी बनेगी और स्टेट में भी बनेगी, डिस्ट्रिक्ट में भी बनेगी। तो सेंटर के लिए प्रॉपर डिसाइड किया, डिसाइड करना है कि भाई कौन कौन इसके मेंबर होंगे। स्टेट के लिए देखिए सेक्रेटरी होना चाहिए, ठीक है, और फाइनेंस डिपार्टमेंट के मेंबर होने चाहिए, डीजी और आईजीपी होने चाहिए चेयरपर्सन, तो ये कुछ मेंबर लिस्ट है, ठीक। और एक स्टेट वुमेन कमीशन के मेंबर होने चाहिए। उसी तरह डिस्ट्रिक्ट में जाएंगे तब तो वहाँ डिविजनल कमिश्नर हो या रीजनल कमिश्नर हो गया या रेवेन्यू कमिश्नर हो गया या डी एम एस पी, ठीक, मेयर हो गए, तो ये जो भी हैं ये इनके मेंबर रहेंगे। तो एस एल ओ सी बनेगी, डी एल ओ सी बनेगी, तो स्टेट के लिए एस एल ओ सी, डिस्ट्रिक्ट के लिए डी एल ओ सी और सेंटर के लिए सी ओ सी, ठीक है, सेंट्रल ओवरसाइट कमेटी। और भाई देखिए इसमें यही उन्होंने कम्प्लीटली बोला, जो supreme court का पूरा जजमेंट है तो वो इसी बात को ध्यान में रख के बनाया गया है कि भाई जो भी ह्यूमन राइट वायलेशंस होते हैं, जो भी चीज़ें, जो भी इंटरोगेशन होते हैं, उनमें पारदर्शिता लाने के लिए कहीं ना कहीं ये स्टेप लिया गया है, ठीक है। तो उसमें देखिए अब एस एल ओ सी का क्या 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 होगा, जो स्टेट वाली है तो उनको प्रॉपर परचेज़ करना है, डिस्ट्रीब्यूट करना है, इंस्टॉल करना है सी सी टी वीज़, ठीक है। तो इसके लिए उनको प्रॉपर बजट भी मिलेगा कि पैसे भी चाहिए होंगे। और डी एल ओ सी का वही काम है कि भाई उनको ऑब्लिगेशन है कि उनको भाई जो प्रॉपर इंटरेक्ट करना पड़ेगा एस एच ओ से, ठीक, कि उनके यहाँ की वीडियो फुटेज, उनके यहाँ CCTV लगे हर एक कदम पे, एग्जिट पे लगाना है, एंट्री पे लगाना है, लॉकअप में लगाना है, तो हर जगह लगाना है, ठीक है। तो इसके लिए जो डिस्ट्रिक्ट वाले हैं डी एम और एस पी, उनको एस एच ओ से प्रॉपर कोऑर्डिनेट करके ये काम करवाना है, ठीक। तो बेसिकली इसको किस लिए किया गया है कि चेक कर सकें भाई कोई भी ह्यूमन राइट वॉल्यूशन ना हो, ठीक है। तो ह्यूमन राइट को देखते हुए कहीं ना कहीं supreme court का एक बहुत ही बेहतरीन जजमेंट है ये। And duty and responsibility for working and maintenance and record of CCTV shall be of S H O, ठीक है। तो लगाने के बाद अब इसकी जो ड्यूटी होती है कि इनकी प्रॉपर वर्किंग हो, मेंटेनेंस हो और इनकी देख सके कि भाई सही फंक्शनिंग है कि नहीं, ये सिर्फ एस एच ओ की होगी, ठीक है, ये बाकी किसी की नहीं होगी, स्टेशन हाउस ऑफिसर की होगी ड्यूटी। चौथी बात कि जब भाई कुछ एरियाज ऐसे हैं जहाँ इलेक्ट्रिसिटी नहीं है, ठीक, जैसा कि हम जानते हैं कि पुलिस के कई स्टेशन ऐसे दूर दराज एरिया में है जहाँ इंटरनेट नहीं है, इलेक्ट्रिसिटी नहीं है, तो वहाँ क्या करेंगे, तो वहाँ भी देखिए वहाँ भी कोई बहानेबाजी नहीं चलेगी। supreme court ने बोला यही कि वहाँ आप सोलर विंड जो भी आपके नॉन जो रिन्यूएबल रिसोर्सेज हैं उनका इस्तेमाल करके, ठीक है, सोलर विंड जो भी करना है आपको उससे भी करके प्रॉपर एक इंस्टॉलेशन किया जा सकता है और वो फिजिबल भी है और अफोर्डेबल भी है और अवेलेबल भी है, तो बिल्कुल ये कहा जाना चाहिए।
ठीक। अब देखिए आगे क्या है इसमें कि whenever there is information of force being used as police station resulting in serious injury और कस्टोडियल डेथ, भाई कभी भी ऐसी कोई खबर आती है कि भाई जैसा कि हम देखते रहते हैं आए दिन, ठीक है, हमने केरला में देखा, तमिलनाडु में देखा और यूपी में भी बहुत सारे ऐसे केसेज हैं जहाँ पे कस्टोडियल डेथ देखने को मिली, ठीक है, कि लॉकअप में पीट पीट के जान चली गई, पीट पीट के। तो जब भी अगर ऐसे कुछ देखने को मिलता है तो पर्सन फ्री है कंप्लेन करने के लिए, ठीक है, for a redressal of the same. तो जब कंप्लेन करेगा तो उसको क्या, अगर वहाँ पे CCTVs हैं तो ऑब्वियस है कि उनमें फुटेज रिकॉर्ड होगी और उससे एक कंप्लीट एविडेंस तैयार होगा, एक प्रॉपर केस बनेगा, ठीक है, कि हाँ भाई ऐसा हुआ है, क्योंकि अभी तो बच के निकल जाते हैं। और देखिए इसके रिगार्डिंग क्या है, एक एफिडेविट भी फाइल होना है, ठीक, जो सिक्स वीक्स, छः महीने, छः हफ्तों में एफिडेविट फाइल होगा प्रिंसिपल सेक्रेटरी और कैबिनेट सेक्रेटरी या होम सेक्रेटरी का हर एक स्टेट के, ठीक है। तो भाई वो दिखाएंगे कि उन्होंने क्या एक्शन प्लान लिया, क्योंकि इसमें सत्ताईस जनवरी को दोबारा हियरिंग है, ठीक है, supreme court की। तो उसमें बेसिकली वो यही देखेंगे कि आपने इस पर क्या एक्शन लिया अभी तक, कि भाई आपको जो डायरेक्शन दी गई कि आपको CCTV से इंस्टॉल करना है, तो उसमें आपने क्या डायरेक्ट, क्या आपने अभी तक एक्ट किया, ठीक है। तो काफ़ी अच्छा जजमेंट है और बहुत ही ह्यूमन राइट को लेकर सीरियस है supreme court, ये देखने को हमें मिला, ठीक है। तो इसके देखा जाए तो अगर हमारे यहाँ देखा जाए तो हमारे खुद ही जैसे नेशनल ह्यूमन राइट काउंसिल, ठीक है, ये इन सब चीज़ों को देखती है ह्यूमन राइट्स से लेके, ठीक है। और बाकी इंटरनेशनल लेवल पे देखा जाए तो यूएनएचआरसी है, ठीक है, United Nation Human Right Council. तो ऐसे बहुत सारी एजेंसीज हैं जो इन सब चीज़ों को देखती हैं कि भाई कस्टोडियल डेथ तो नहीं हो रही है, प्लस ह्यूमन राइट वॉयलेशन तो नहीं हो रहा है, ठीक है, इंक्वायरी और इंटरोगेशन, इंटरोगेशन, इंटरोगेशन के नाम पर, ठीक है। तो ये आज का कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक था भाई supreme court की क्या प्रॉपर जजमेंट थी कि इतने प्राइम ऑफिसर्स में CCTV इंस्टॉल कराने की, तो जो कि बहुत ही अच्छी एक News है, एक बहुत ही अच्छा जजमेंट भी कहलाएगा, ठीक, ह्यूमन राइट को देखते हुए, ठीक है। Thank you so much, जय हिंद।